हेलो दोस्तों, KIROSHA PARAMEDICAL ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप लोगों का तहे दिल से स्वागत है। जैसे कि आपने देखा होगा थंबनेल के अंदर कि नर्सिंग ऑर्डिनरी का रिजल्ट आ चुका है कल इवनिंग के अंदर, और जिन जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ है उन लोगों को बहुत बहुत बधाई, और जिन लोगों का नहीं हुआ है उनको निराश होने की ज़रूरत नहीं है, है ना, निराश होने की ज़रूरत नहीं है। आज नहीं तो कल उनका सिलेक्शन ज़रूर होगा और वैकेंसी आती ही रहेगी। मार्च तक कह रहे हैं कि मार्च तक और रिपीट करवा रहे हैं वैकेंसी को, क्योंकि अभी जो एम्स थे वो सिक्स एम्स ही ऐसे थे जिन्होंने नर्सिंग ऑर्डिनरी की वैकेंसी दी है। अभी ट्वेंटी एम्स के अंदर चौदह एम्स बाकी है, सभी की वैकेंसी आएगी। सीआरई एवरी ईयर ऑर्गेनाइज होगा, ठीक है, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं। जिस तरीके से आप प्रिपरेशन कर रहे हो उस तरीके से करते रहेंगे, और जिस तरीके से हमने प्रिपरेशन आपकी करवाई उसी की उसी तरह हम उसी कड़ी के अंदर हम आपको अच्छे से अच्छे प्रिपेयर करेंगे। इस बार देख लिया कि कैसा पेपर आता है, क्या आता है, क्या क्या क्वेश्चन पूछ सकता है, वो सब हमने भी एनालाइज किया है। तो हम जल्दी ही उसी अकॉर्डिंग और उसी के सिलेबस के अकॉर्डिंग जल्दी ही आपके लिए क्लासें लेके आएंगे, ठीक है। तो हारना नहीं है। और वैसे देखो पीछे क्या लिखा हुआ है, रख हौसला वो मंजर भी आएगा। अरे रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। यूं थक कर ना बैठ ए मेरे हमसफर, यूं थक कर ना बैठ ए मेरे हमसफर, जिंदगी भी मिलेगी और जीने का मजा भी आएगा। तो ठीक है, तो आपको हारना नहीं है। जिस तरीके से प्रिपरेशन आप पहले कर रहे थे उसी की आधार पे आपको प्रिपरेशन करते रहना है। और दूसरा, मेरे जिन भी भाइयों का सिलेक्शन हुआ है, प्लीज ये ध्यान रखना, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन अच्छे से कराना, कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में आप जिस भी कैटेगरी से सेलेक्ट हुए हो उस कैटेगरी का आपके पास में क्या होना चाहिए, सर्टिफिकेट होना चाहिए। आपका जो फर्स्ट एड का सर्टिफिकेट है वो भी रिन्यू रिन्यू होना चाहिए, ठीक है, तो आप लेके जाओगे, ठीक है। तो देखो थोड़ा सा क्या है, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ इसके बारे में कि क्या था कि एम्स का जो हॉस्पिटल अटेंडेंट था ग्रेड थर्ड नर्सिंग ऑर्डिनरी, उसका रिजल्ट आ चुका है। आपने एग्जाम दिया बेहतरीन तरीके से, ठीक है। उसमें क्या थी, टोटल पोस्टें कितनी थी, 417। अरे 417 पोस्ट थी और प्रोविजनली सेलेक्ट हुए हैं। देखो प्रोविजनल का मतलब क्या है कि अगर कोई कमी रहती है तो हम आपको डिस्क्वालीफाई भी कर सकते हैं। तो प्रोविजनली जो सिलेक्टेड कैंडिडेट है वो कितने हैं, 413, मतलब चार लोग, चार सीटें खाली छोड़ दी इन लोगों ने। प्रोविजनली है ये जो भी रिजल्ट है आपका। तो कितनी वैकेंसी थी टोटल, 417, और कितनी वैकेंसी ले ली इन्होंने, 413 लोगों को इन्होंने ले लिया, जिसके अंदर मेल और फीमेल दोनों है, मेल और फीमेल दोनों है, मेल और फीमेल दोनों है। और सबको रैंक के अकॉर्डिंग जो उन्होंने जो प्रेफरेंस दी थी उसके अकॉर्डिंग उनको क्या मिल गया है, एम्स मिल गया है। उसके जो भी है रोल नंबर, उसके सामने जो भी एम्स लिखा हुआ है उसके अंदर आपको क्या करना है, रिपोर्टिंग करना है। अब इधर देखिए आप, आपका क्या था कि जो जनरल कैटेगरी में, देखो जनरल कैटेगरी में क्या बंदे जितनी पोस्ट थी, मतलब 336 रैंक तक, आपने देखा होगा अपने रिजल्ट के अंदर कि आपका जो रोल नंबर उसके आगे क्या है, आपकी रैंक है जिसका भी सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। तो 30 जो 336 रैंक है उस रैंक तक क्या है, जनरल का कोई भी कैंडिडेट था, चाहे वो मेल कैंडिडेट हो चाहे वो फीमेल कैंडिडेट हो, उसका सिलेक्शन हुआ है। इसी तरीके से ओबीसी के अंदर तीन सौ सैंतालीस रैंक तक, तीन सौ सैंतालीस रैंक तक जो भी कैंडिडेट थे उन लोगों का सबका क्या हो गया है, सिलेक्शन हो गया है। इसके बाद में आती है एससी के एसटी कैटेगरी। एसटी कैटेगरी में जिसकी भी 427 रैंक तक है, चाहे वो लड़का है चाहे वो लड़की है, उसका सिलेक्शन हुआ है। वैसे ही एससी के अंदर 586 रैंक तक क्या हो गया है, सिलेक्शन हो गया है। इसके बाद में आती है ईडब्ल्यूएस। ईडब्ल्यूएस का देखो 573, मैं पहले भी बोलता हूं कि जिसके पास में भी ईडब्ल्यूएस का अगर क्राइटेरिया कोई क्रॉस कर रहा है या क्राइटेरिया के अंदर है और तो वो ईडब्ल्यूएस, देखो ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ है ना एससी एसटी से भी बहुत कम जाती है कट ऑफ ईडब्ल्यूएस की। तो ईडब्ल्यूएस जिसने बढ़ा रखा है उसको तो प्रॉफिट है ही है, जिसके पास में नहीं है वो भी बढ़वा ले, क्योंकि ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ क्या है, बहुत कम जाती है। उसके बाद में आता है पीडब्ल्यूडी, जो विकलांग है उनकी क्या है रैंक 1926 रैंक तक भी अगर कोई बंदा है जो विकलांग है उसका सिलेक्शन हुआ है। और एक्स सर्विसमैन जो भी आर्मी, एयरफोर्स और नेवी से रिटायर्ड है और उन लोगों ने अगर एग्जाम दिया हो तो कितना सत्ताईस सौ इक्यावन रैंक तक, सत्ताईस सौ इक्यावन रैंक तक क्या हुआ है, सिलेक्शन हुआ है। इसके बाद में देखो आपको ये ध्यान रखना है इंस्ट्रक्शन ये क्या कह रहा है कि the selected candidate are required to report the allocated AIIMS immediately. जो भी आपको एम्स आपके रोल नंबर के सामने, अरे आपके क्या है रोल नंबर के सामने जो भी एम्स आपको मिला है उसमें क्या करना है, इमीडिएटली आपको क्या करना है, रिपोर्टिंग करनी है without any delay as per the instruction. यानी कि आपको डिले नहीं करना है, आपको जैसे ही आप जो भी आपको एम्स अलॉट हुआ है उस एम्स के साइट पे आप जाके देखोगे तो आपको लेटर मिल जाएगा उनका। जैसे ऋषिकेश एम्स ने परसों ही डाल दिया था कि उसके 27 तारीख से वो क्या करेगा, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करना स्टार्ट कर देगा। तो ठीक है, आपको इमीडिएटली। और दूसरा आपका जो पेज है, आप जब आईडी पासवर्ड लगा के दिल्ली एम्स की साइट पे जाओगे और आपका जो पेज है उस पेज पे भी आपके लिए एक लिंक खुलेगा, जिन बंदों का सिलेक्शन हुआ है, जिन बंदों के रोल नंबर इस लिस्ट के अंदर है, उनका जो माई पेज है आपका, उस पे जाओगे तो वहां पे जैसे इंस्ट्रक्शन दिया होगा और एक लिंक होगा, उस लिंक पे जाके आपको क्या करना है, अपडेट करने हैं कुछ चीजें, जो भी आप एम्स मांगेगा, जो भी इंस्ट्रक्शन आपको देगा एम्स, उसको फिलअप करना है, ठीक है। दूसरा S C, S T, OBC और ईडब्ल्यूएस वालों को ध्यान रखना है, वो अपना सर्टिफिकेट क्या करा ले, रिन्यू करा ले और ओरिजिनल सर्टिफिकेट लेके जाए, सारे डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल आपको लेके जाने हैं।
ठीक है, देखो इन्होंने लिख रखा है, अगर आपके डॉक्यूमेंट्स में कोई भी हुई due to cancellation the candidate will be cancel, आपका जो भी कैंडिडेट है उसको कैंसिल कर देंगे अगर डॉक्यूमेंट्स में या S C S T OBC का कोई भी सर्टिफिकेट में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो। और ये स्पेशली ध्यान रखना एम्स के लिए तो लागू है ही है, वो एक मिनट ही लगाते हैं डिस्क्वालीफाई करने के लिए। तो आपके जो भी सर्टिफिकेट्स हैं जिस कैटेगरी में आप सेलेक्ट हुए हो, देखो जनरल में सेलेक्ट हुए हो तो आपको कोई कैटेगरी का सर्टिफिकेट नहीं लेके जाना, लेकिन एस सी एस टी और ओबीसी और स्पेशली ईडब्ल्यूएस में अगर कोई सेलेक्ट हुआ है तो उसको ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट लेके ही जाना पड़ेगा। दूसरा देखो क्या है, इंडिविजुअल मार्क्स, वो भी बच्चे घबराए नहीं, सबको आपका रिजल्ट बता दिया जाएगा। आपके फर्स्ट पेपर में इतने मार्क्स आए थे, सेकंड पेपर में इतने मार्क्स आए हैं, आपने इतने क्वेश्चन अटेम्प्ट करे, इतने राइट हुए, इतने रॉन्ग हुए। तो उन्होंने कह दिया है कि the individual score marks to be appeared in the above mention exam, ठीक है, available on website. Delhi AIIMS की जो वेबसाइट आप अपना आईडी पासवर्ड लगा के जब खोलोगे तो उसमें क्या हो जाएगा, आपके नंबर से हो जाएँगे। हो सकता है वो आज शाम तक डिक्लेयर कर दे या कल शाम तक वो आपका स्कोर कार्ड डिक्लेयर कर देंगे, ठीक है। तो इतना ध्यान रखना आपको कि आपको जो भी एम्स अलोकेट हुआ है उस एम्स में आपको जाके इमीडिएटली जैसे आप उसकी साइट चेक करते रहे, और जिन लोगों का नहीं हुआ है, मैं फिर बोल रहा हूँ घबराने की जरूरत नहीं है, नया बैच वापस स्टार्ट कर रहे हैं और बहुत बेहतरीन वैकेंसी आने वाली है, डीएसएसबी में भी आने वाली है, क्योंकि डीएसएसबी में भी जो इंदिरा गांधी हॉस्पिटल बना है दिल्ली में, दिल्ली सरकार ने काफी बड़ा हॉस्पिटल है, 5000 बेडेड हॉस्पिटल है, तो उसमें भी वैकेंसी, क्योंकि वहां पे भी क्या है अदर वैकेंसीज आ चुकी है, कुछ सपोर्टिव स्टाफ की वैकेंसी नहीं आई है, तो जल्दी ही आने वाली है। और हाँ, एम्स का एवरी ईयर एग्जाम होगा, तो घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। Okay, best of luck.